डेली डेली वही नाश्ता खा के अगर आप बोर हो गए हैं तो एक बार ये ट्राई करें, सूजी के अंदर पानी डाल के और उसे चम्मच से चला के। और सिर्फ़ 10 मिनट में बनाइए ये कमाल का नए तरीके का नाश्ता, जो बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट। और साथ में बनाएँगे नमकीन की एकदम नई तरीके की चटपटी सी चटनी, जिसके साथ इसका स्वाद दुगना हो जाएगा। तो hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं नए तरीके का नाश्ता बनाना। उसके लिए क्या क्या चाहिए आगे मैं आपको वीडियो में बताती हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। ये मैंने ले लिया है सूजी। सूजी मोटी पतली कोई सी भी हो आप ले सकते हो। दो कप के करीब मैंने सूजी ले लिया है। माप में कहें तो ये 400 ग्राम के करीब सूजी है ये। और सेम कप से हमें इसमें पानी डाल देना है। दो कप के करीब इसमें पानी डालना है हमें। अगर सूजी मोटी है तो थोड़ा पानी आप और डालें, उसमें फूलने में थोड़ा टाइम लगेगा और पानी भी ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगी। और पतली है तो दो कप सूजी और दो कप पानी इसमें होना चाहिए। और सूजी अच्छी तरीके से देखिए इस तरीके से डूबी होनी चाहिए पानी में। तो इसे चम्मच से चला के और ढक्कन लगा के इसे 10 मिनट के लिए हमें फूलने के लिए छोड़ देना है। और अब लेना है एक पैन और पैन को रख देंगे गैस के ऊपर और उसमें डालना है एक चम्मच के करीब ऑयल और एक चम्मच चना दाल और एक चम्मच हमें इसमें डालना है उड़द की दाल। अब दालों को 10 सेकंड के लिए रोस्ट कर लेना है और उसमें डाल देना है एक चम्मच के करीब जीरा और छोटे चम्मच से एक चम्मच के करीब इसमें राई डाल देना है। और गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखना है और अब डाल देना है इसमें प्याज। बारीक काट लिया था मैंने प्याज, एक बड़ी साइज़ की प्याज है। और प्याज का सिर्फ़ कच्चापन दूर करना है, हमें ज़्यादा देर तक प्याज को नहीं पकाना है। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अभी प्याज पक चुकी है और इसमें अब डाल देना है अदरक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया था, उसे डाल देना है और ये मैंने डाल दिया है हरी मिर्च। और अब डालेंगे इसमें कढ़ी पत्ता, इसे धो लिया था मैंने और कढ़ी पत्ता को डाल देना है। हरी मिर्च और अदरक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मैंने दो हरी मिर्च डाली हुई है, अगर आप कम ज़्यादा जैसा तीखा खाते हो उस हिसाब से आप डाल सकते हो। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम ही डालें, क्योंकि ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है और बच्चों को टिफ़िन में देने लायक है। और ये मैंने इसमें डाल दिया चुटकी भर के करीब हींग। और अब डाल देना है ग्रेट किया हुआ गाजर। सब्ज़ियाँ आप इसमें और भी ऐड कर सकते हो, जैसे पत्ता गोभी, बीन्स और शिमला मिर्च। तभी ये पक चुका है और गैस को करना है बंद और इसे ले चलते हैं हम ठंडा करने के लिए। इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद में इसमें डाल देना है हरी धनिया। धनिया को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है, उसे डाल देना है और धनिया डाल के इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। ये रेसिपी आप बच्चों को टिफ़िन के लिए बना सकते हो, खासतौर पे उन बच्चों के लिए जो बच्चे सब्ज़ियाँ नहीं खाते हैं। तो इस तरीके से आप कई सारी सब्ज़ियाँ इसमें ऐड करके और ये बना के बच्चों को टिफ़िन में या फिर ब्रेकफास्ट में दे सकते हो। तो चलिए देखते हैं, सूजी फूल चुकी है हमारी, दस मिनट हो गया है। देखिए इस तरीके से सूजी फूली हुई है।
तो सूजी की कोई सी भी रेसिपी आप बनाते हो, जैसे इडली हुआ, डोसा हुआ, इस तरीके की कोई भी रेसिपी बनाते हो तो उसको फुलाने में थोड़ा टाइम देना चाहिए, तभी सूजी की रेसिपी आपकी एकदम सॉफ्ट और अच्छी बनेगी। तभी ये सूजी को ले लिया है मैंने और इसको डाल देना है मिक्सर जार में। तो आप चाहें तो इसे चम्मच से भी अच्छी तरीके से फेंट सकते हैं, लेकिन मिक्सी जार में अगर डाल के आप पीस लेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया ये अच्छा एकदम स्पॉन्जी बनेगा। और अभी जो कप से हमने सूजी लिया था उसी कप से हमें आधा कप के करीब दही लेना है और दही इसमें डाल के और ढक्कन लगा के अच्छी तरीके से पीस लेना है इसे। एकदम डोसा वाला बैटर होना चाहिए, देखिए इस तरीके से। और अगर गाढ़ा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा हमें पानी ऐड करना होगा। तो मैंने एक कप के करीब इसमें पानी डाल दिया है मिक्सर जार को धो के। और आधा चम्मच के करीब अब डाल दिया है अजवाइन। अजवाइन खाने को डाइजेस्ट करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो अभी मैंने डाल दिया है इसमें जो हमने सब्जियाँ बना के रखी हुई थी ना फ्राई करके, वो सारी सब्जियाँ इसमें डाल देना है। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रहे, सब्जियाँ ठंडी हो जाए तभी आप इसमें ऐड करें, गर्म सब्जी नहीं डालें। तो सारी सब्जी डाल देने के बाद में इसमें डाल देना है हमें नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल सकते हैं इसमें। मैंने आधा चम्मच के करीब नमक डाला है। और नमक डालने के बाद इसे चम्मच से अच्छी तरीके से फिर से मिक्स कर लेना है पूरे बैटर को सब्जियों के साथ। देखिए इस तरीके से इसे मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी अगर पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया कीजिए, ताकि पता चले कि रेसिपी किस तरीके की बनी हुई है और आपने ट्राई किया तो कैसी बनी वो भी ज़रूर बताइएगा। तो अभी अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है इसे और इसको अभी ढक्कन लगा के थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, क्योंकि अभी हमें बनाना है चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने ले लिया मिक्सर जार, उसमें डाल दिया आधा कटोरी मूंगफली और डाल दिया है दो हरी मिर्च और अब डाल देना है हरी धनिया थोड़ा सा और अब डालेंगे इसमें आधा कप के करीब दही और टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक डाल दो और अब डाल देना है इसमें आधा कप के करीब पानी और इन सारी चीज़ों को ढक्कन लगा के अच्छी तरीके से पीस लेना है। थोड़ा दरदरा पीसना है और फिर उसके बाद में अभी हम इसमें डालेंगे एक कटोरी भुजिया वाली नमकीन, सेव वाली जो आती है ना नमकीन, वही वाली नमकीन डालना है और फिर ढक्कन लगा के इसे फिर से अच्छी तरीके से पीस लेना है। इसे किसी कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेना है और चटनी अगर गाढ़ी लग रहे हो तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हो। तो मैंने एक कप के करीब पानी डाल दिया है। बहुत ही कमाल की चटनी बनती है ये नमकीन डालने के बाद में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाता है। एक बार ज़रूर आप ट्राई करना है चटनी। और चम्मच से इसे मिला लेना है। मिलाने के बाद चलिए इसमें लगा देते हैं तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने ले लिया है तड़का पैन, उसे गैस पे चढ़ा देना है और गैस जलाने के बाद उसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल डालने के बाद उसमें डाल देना है छोटा चम्मच उड़द की दाल और छोटा चम्मच ही हमें इसमें डाल देना है राई और फिर कढ़ी पत्ता डाल दिया है मैंने और ये डाल दिया है मैंने लाल मिर्च। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से पका के और लगा देना है चटनी में तड़का और फिर से इसे चम्मच से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है तड़के को और चटनी को। तो तैयार हो चुकी है हमारी बहुत ही कमाल की और नए तरीके की चटनी। इसे आप इडली डोसा के साथ भी खा सकते हो और वैसे भी बना सकते हो।
तो चलिए चटनी को रखते हैं साइड में और अब बनाते हैं हम नाश्ता। तभी जो बैटर हमने तैयार किया हो उसमें डाल देना है एक चम्मच के करीब इनो। इनो डालने से नाश्ता एकदम अच्छी तरीके से जालीदार बनेगा और बहुत ही स्पंजी बनेगा। और इनो डालने के बाद इसमें थोड़ा सा एक चम्मच के करीब पानी डाल के फिर उसके बाद में इसे अच्छी तरीके से फेंट लेना है। एक ही डायरेक्शन में फेंटना है हमें इसको। देखिए तुरंत का तुरंत ये डबल हो जाएगा। इनो डालने के बाद में इतना जल्दी फूल जाता है ना। इस तरीके से आप इडली भी बना सकते हो। मैंने अपने चैनल पे इडली की रेसिपी डाली हुई है, बहुत ही बढ़िया इडली बनी हुई है, तो आप वहाँ जाके देख सकते हो। तो चलिए बनाते हैं नाश्ता। नाश्ता बनाने के लिए मैंने ले लिया है ये पैन, जो तड़का पैन था ना उसी में हम बनाएँगे। पैन को रख देना है गैस पे, इसमें डाल देना है एक चम्मच करीब ऑयल और ये मिक्सचर उसके अंदर डाल देंगे हम दो कलछुल या दो बड़े चम्मच के करीब इसमें डाल देना है और इसको ढक्कन लगा के एक मिनट के लिए इसे छोड़ देना है और गैस की फ्लेम को एकदम लो पे ही रखना है। और देखिए एक मिनट हो चुका है, उसके बाद ढक्कन खोल के इसके साइड साइड में हमें थोड़ा थोड़ा ऑयल और डाल देना है और चम्मच से इसे बहुत ही आसानी से इसको पलट देना है। देखिए एकदम ध्यान से पलटना है, नहीं तो क्या शेप खराब हो जाएगा इसके, इसलिए इसको सावधानी के साथ इसे पलटना है। देखिए उलट पलट के इसे दो से तीन मिनट में अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्पी होने तक इसे हमें पका लेना है इसमें। देखिए देखने से लग रहा है ना एकदम गोल्डन कुरकुरा सा। ये नाश्ता आप अप्पे वाले तवे पे भी बना सकते हो और इडली वाले बर्तन में भी स्टीम करके भी बना सकते हो। तो तैयार हो चुका है हमारा यह नाश्ता। इसी तरीके से और भी बना लेना है। इस नाश्ते को आप बन डोसा, फ्राइड इडली या फिर मिक्स वेज अप्पे भी बोल सकते हो। तो ये समोसा कचौड़ी को फेल कर देने वाले नाश्ते को चलिए सर्व करते हैं चटनी के साथ जो हमने बना के रखी हुई थी। कभी भी आप कोई भी नाश्ता बनाते हो तो अगर नाश्ता स्पाइसी है तो आप चटनी एकदम सिंपल बनाइए और अगर नाश्ता सिंपल है तो चटनी आप अच्छी सी चटपटी सी बनाइए, तो कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है दोनों का। तो चलिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट बना हुआ है। ये नाश्ते को आप गर्मा-गर्म सर्व करेंगे तो ऊपर से एकदम क्रिस्पी रहेगा, अंदर सॉफ्ट रहेगा और इसे आप रख देंगे तो ठंडा होने के बाद में ये एकदम से सॉफ्ट हो जाएगा। तो आपको जैसे भी खाना है, जिस तरीके से भी खाना है, आप उस तरीके से बना के इसको खा सकते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में या टिफ़िन के लिए किसी भी चीज़ में आप इसे बना के खा सकते हो। तो कैसी लगी ये नाश्ते की रेसिपी ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।